इस lecture में पर, तापी, नर्मदा, रीवर लिंकिंग प्रोजेक्ट के बारे में discuss करेंगे ये कैई दिनों से news में है पर, तापी और नर्मदा ये तीन रीवर है नधी इनको interlink किया जा रहा है, जोड़ा जा रहा है लेकिन गुजरात में कुछ ट्राइबल्स हैं, आधिवासी लोग हैं, वो इसका अपोज कर रहे हैं, विरोध कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं इसके अगेंस्ट में। यह Central Government का project है तो यह project क्या है और इसका विरोध क्यों कर रहे हैं इसके फायदे और नुकसान क्या है सब discuss करेंगे Prelims और GS Paper 1 के लिए important है और GS Paper 3 में भी यह important है project यह 1980 में एक National Perspective Plan बनाया गया था उसके अंदर ही आता है यह project तीन river है जो पर, तापी, नर्मदा कहां कहां से निकलती है पर नदिये जो नासिक से निकलती है महाराष्ट में यह भाईसाव इंडिया का मैं अब देख रहे हो यह यहां से निकलती है इधर से पर रीवर यहां जाती है गुजरात की दरफ यह वलसाद रीजन से होते हो जाती है जो तापी है वो सत्पुडा रेंज यह वहां से निकलती है महाराष्ट और गुजरात में जाती है फिलो करती है यह भाईसाव इधर तापी है यह मद्धपरदेश से यहां से इधर से निकलती है सत्पुडा रेंज के पास से नर्मदा ये रिवर निकलती है मद्धपरदेश में अमरकंटक रीजन है वहां से निकलती है महराष्टा और गुजरात में फिलो करती है ये वाला जो देख रहे हो ये नर्मदा है ये वाला रीजन यहां से निकलती है मद्धपरदिस महराष्ट गुजरात में ये जाती है बहती है फिलो करती है तो ये जितने भी आपको रेड कलर में दिखाई दे रहे हैं ये हमारे इंडिया में और भी इंटरल लिंकिंग प्रोजेक्ट चलाए जा रहे हैं ये कैनाल बनाके नहर बनाके एक दूसरी रिवर को जोड़ा जा रहा है इतने सारे प्रोजेक्ट नहीं है लेकिन अभी हम पढ़ रहे हैं परतापी और नर्मदा प्रोजेक्ट के बारे में ये प्रोजेक्ट क्या करेगा जो भी सर्प्लस वाटर है इन रिवर में जो अधिक वाटर है उसको जहां पे डेफिसिट है वाटर का सोरास्ट रीजन में और कच रीजन में गुजरात के सोराष्ट और कच्छ रीजिन में कम पानी है वहाँ पे ये पानी डाइवर्ट करेंगे कैनाल बनाके कैनाल मतलब नहर बनाके क्या benefit होंगे इसके फाइदे देखो भाई साब जो surplus water है अधिक water है पानी है इसके वज़े से हम बाड़ भी आ सकते हैंगा ज़्यादा बारिस हो जाए तो यहाँ पे बाड़ नहीं होगी तो surplus water और जगह पे भेज दिया जाएगा डाइवर्ट कर दिया जाएगा वहाँ पे सूखानी पड़ेगी पहला फायदा तो यह होगा इसका इससे link बनाके लगबग 2,32,175 हेक्टर के area को irrigate किया जा सकता है वहाँ पे सिचाई की जा सकती है खेतों में लगबग इतने 61,190 हेक्टर की land पे यह land route बनेगा कैनाल का link हो गई है 10,000 करोड के लगबग इसमें cost आएगी इस project में इस project का विरोध क्यों कर रहे हैं लोग विरोध इसलिए कर रहे हैं एक report के अनुसार लगबग 6,665 हेक्टियर की land वो समर्ज कर जाएगी रिजर वेर की वज़े से जो यहाँ पे रिजर वेर बनाया जा रहा है यह समझ लो बांध वगएरा पानी जहां store किया जा रहा है उसकी वज़े से अगर वो तूट गया तो इसकी वज़े से यहाँ पे इतने area का डूब जाएगा पानी में डूब जाएगा समर्ज हो जाएगा समर्ज का मतलब पानी में डूब जाना 61 villages प्रभावित होंगे इसकी वज़े से पूरे के पूरे गाम एक गाम तो पूरा का पूरा डूब जाएगा और बहुत सारे गाम 60% तक डूब जाएगे टोटल नंबर जो family affected होंगी इसकी वज़े से प्रभावित होंगी जो family में इसकी वज़े से 6 village प्रभावित होंगे गुजरात में लगवख 2000 family इसकी वज़े से प्रभावित होंगी जो ये fear कर रही है उन्हें ये डर है ट्राइबल को कि इन्हें displace क्यार दिया जाएगा दूसरे place पे भेज दिया जाएगा और जब घर छीन दे जाते हैं तो ये भी इन्हें डर है benefit क्या होगा इस linking project का फायदे पहला तो यह होगा water और food security enhance होगी जब भाईसब जहां पे पानी नहीं है ड्रॉट सूका पड़ती है सोराष्ट और कच्छ रीजन में तो वहां पे पानी उपलब्ध होगा सिचाई होगी खेतों की तो खेतों में अनाज होगा उसकी वज़े से खाद सुरक्सा होगी food security आएगी दूसरा है proper utilization of water पानी का सही उप्योग हो सकेगा वरना अब तक तो यह समुद्र में जाता था पानी इन रीवर का जो बचा कुछा पानी है next होगा boost to agriculture अगरी कल्चर तो यह तो फाइदा होगा उपर हमने पड़ा किर्सी में फाइदा होगा disaster mitigation आप दा सुझ संकट आते हैं उनका कम होगा reduction होगा उनका कैसे जहां पर पानी जादा है वहां पर flood बाड़ा सकती है जहां पर कम है वहां पर drought सूका पड़ सकती है तो दोनों की दोनों ही disaster है बाड़ हो या फिर आपका सूका हो flood drought तो यह mitigation होगा disaster का boost to transportation transportation का भी promotion होगा इसकी वज़े से आवा गवन बढ़ेगा issue और concern क्या है issue और concern पहला तो हमने यह पढ़े कि जो यह लोग विरोध कर रहे हैं उसकी वज़े से वो भी सारे issue और concern है और भी issue है जैसे यह project पहली बात तो बहुत ज़्यादा expensive है बहुत ज़्यादा खर्च लेंड फोरस्ट बाइवस्टी रीवर और लोगों की livelihood को परभावित करेगा जैसे हमने उपर डिसकस किया फोरस्ट के साथ साथ यह wetland local water bodies इनको भी परभावित करेगा और यह major groundwater recharge के mechanism है इनकी वज़े से groundwater recharge होता है wetland आदर भूमी जहां पर पानी वारा भरा होता है यहां प पीच में आ रहे हैं गाम बसे हों उनको अलग करना पड़ेगा अगर यहां से उन्हें अलग बसाया जाएगा मालों यहां पर उनके लिए घरवन वाना पड़ेगा यही प्रोसस है rehabilitation का displacement करना लोगों को rehabilitation करना compensation देना मौफजा देना और यह सारा बड़न किस पर आएगा government प पर उनकी payment भी रुकी रहती है government officer की वज़े से तो यह सारी प्रोस इसमें corruption की वज़े से यह सारे delay होते हैं इस process में नेक्स्ट है जब यह पानी मोड दिया जाएगा जो अब तक समूंदर में जा रहा था अब यह समूंदर में नहीं जाएगा अब कहीं और पे जाएगा सू इस पर प्रभाब पड़ेगा क्योंकि बहुत सारी जीव यहां पर कुछ species थे पानी में जीव थे या पेड़ पोदे थे वह ताजा पानी की वज़े से वहां पर जीव इत थे खारा और ताजा पानी जब mix होता था लेकिन जब खारे खारे पानी में fresh water की जो amount है जो fresh water की मा आत्रा वह कम हो जाएगी तो इस पर भी threat पड़ेगा marine life पर भी इतने सारे इसके नुकसान होंगे